किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूँ दशरथ धाकड़, आप सभी का स्वागत है एक और नए वीडियो में। इस वीडियो में हम Sarso Ki Kheti के बारे में बात करेंगे। इस समय पर सरसों में फूल निकलना शुरू हो रहे हैं या फूल निकल चुके हैं। इस समय पर किसान भाइयों को दो ऐसे ज़रूरी काम मैं आपको बताऊंगा। अगर सभी किसान भाई ये दो ज़रूरी काम कर लेते हैं, निश्चित तौर पर फ़ायदा मिलेगा। सरसों का उत्पादन बढ़ेगा, पैदावार ज़्यादा होगी, दाना मोटा वजनदार बनेगा, दाने में तेल की मात्रा बढ़ेगी, जिससे किसानों को फ़ायदा होगा। किसान भाई इस वीडियो को पूरा देखिए। जो किसान हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता हो तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। किसान भाइयों, Sarso Ki Kheti के बारे में बात करें तो फूल निकलने के बाद अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग कार्य किए जाते हैं। इस समय पर फसल में दानेदार खादों की आवश्यकता नहीं होती है, ग्रोथ प्रमोटर की आवश्यकता नहीं होती है, यूरिया हम नहीं दे सकते हैं। अगर आप सल्फर देना चाहते हैं तो किसान भाई सल्फर कौन सा दे, किस प्रकार से दे, किसान भाई काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं। तो स्टेप बाय स्टेप करते हैं और बातें हैं कि फूल बात वो कौन से काम है जो किसान भाई कर सकते हैं। पहला काम सिंचाई। अगर आपने सरसों में दूसरा पानी फूल आने से पहले लगाया है तो फलियां बनते समय आखिरी पानी आप लगा सकते हैं। इसके अलावा अभी तक आपने सरसों में एक ही पानी लगाया है तो फूल आने के बाद जब पूरे खेत में फूल आ जाए, एक पानी सरसों में ज़रूर दे, जिससे फूलों से फलियां अच्छे से विकसित हो, फल फूलों का विकास अच्छे से हो, फलियों में दाना छोटा ना रहे, दाना मोटा वजनदार बने। ये काम आप सभी किसान भाई कर सकते हैं। दूसरा काम सरसों में स्प्रे। स्प्रे कौन सी चीज़ का करना है? वैसे किसान भाइयों, सरसों में स्प्रे करने में इस समय पर काफ़ी ज़्यादा कठिनाई आती है। अगर आपकी फसल में किसी भी चीज़ की कमी है तो ही आप स्प्रे करें। ऐसा नहीं है कि व्यर्थ में आप स्प्रे कर दें, मैंने बोल दिया स्प्रे करना है तो आप स्प्रे कर दें। इस समय पर फसल में मोयले का अटैक आपको दिखाई दे सकता है, फंगस या तना गलन का अटैक आपको दिखाई दे सकता है, फसल में पोषक तत्वों की कमी नज़र आ सकती है। अलग-अलग कंडीशन में आपको सरसों में स्प्रे करना है। अगर आपकी फसल में मच्छर मोयले का अटैक है तो किसी भी हल्के कीटनाशक का प्रयोग कर सकते हैं, जिससे मोयला कंट्रोल हो जाए, कीट कंट्रोल हो जाए, फसल सुरक्षित रहे। इसके अलावा अगर फसल में तना गलन या फंगस का अटैक है, अच्छे से फंगीसाइड का प्रयोग करें। यूपीएल कंपनी की साफ फंगीसाइड का प्रयोग कर सकते हैं। अगर ग्रोथ प्रमोटर या खादों के बारे में बात करें तो इस समय पर एन पी के जीरो बावन चौंतीस प्लस बोरोन का प्रयोग करें, काफ़ी अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे। सरसों की फलियों में दानों का भराव अच्छे से होगा, दाना मोटा बनेगा, दाने में तेल की मात्रा भी बढ़ेगी।
आप एन पी के जीरो बावन चौंतीस के साथ बोरोन का स्प्रे करें 150 लीटर पानी में अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा, सरसों की पैदावार ज़्यादा निकलेगी। फूल आने के बाद ये काम आपको करने हैं। फसल के अनुसार स्प्रे करें, जिस चीज़ की फसल को ज़रूरत है उस चीज़ की पूर्ति करें, देख रेख करें, जिससे निश्चित तौर पर सरसों की पैदावार ज़्यादा निकलेगी। फल फूल अच्छे से आएंगे, फलियां अधिक आएगी, दाना मोटा वजनदार बनेगा, दाने में तेल की मात्रा बढ़ेगी, जिससे किसानों को फ़ायदा मिलेगा। कमेंट करके ज़रूर बताएं आपके सरसों की फसल कितने दिन की हुई है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।